नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश शर्मा Chart Analysis चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में बात करेंगे कि Option Buyer चार्ट्स को किस तरीके से देखे। ये एक बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम है ट्रेडर्स के लिए जो ट्रेडिंग करते हैं ऑप्शन में, ऑप्शन बाय करके चलते हैं और उनको ये नहीं पता था कि चार्ट को किस तरीके से देखना है। चाहे उन्हें technical analysis आता हो, बट टाइम फ्रेम का कॉम्बिनेशन का यूज़ किस तरीके से करना है, Intraday ट्रेड कैसे बनाना है, अगर आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हैं तो किस टाइम फ्रेम का चार्ट देख के किस तरीके का ट्रेड बनाना है उनको पता नहीं रहता है और इस वजह से वो नुकसान कर देते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हैं, स्टॉक, अगर आपने कोई स्टॉक में ऑप्शन बाइंग करी है या फिर आपने इंडेक्स में भी बाइंग करी है, वो आपके फेवर में जा रहा है, बट जो प्रीमियम है जो आपने बाय किया है वो उस तरीके से बढ़ता नहीं है। उसका कारण क्या है वो भी मैं आज की वीडियो में बताना चाहूँगा। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है और ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो ऑप्शन बाइंग करना पसंद करते हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो अब मैं डायरेक्टली आपको पहले चार्ट दिखाता हूँ और उसके बाद आपको ऑप्शन बाइंग के बारे में बताना चाहूँगा। तो अब पहली बात यह है कि दोस्तों काफ़ी ऐसे लोग हैं जो ऑप्शन बाइंग करना पसंद करते हैं। ऑप्शन बाइंग क्यों करते हैं, क्या रीज़न है उसका? वो सबसे बड़ा रीज़न है वो मार्जिन, क्योंकि आपको पता है कि मार्जिन ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। पहले मार्जिन अच्छे खासे मिलते थे, लिमिट अच्छी खासी मिलती थी, आप चाहे इक्विटी में काम करें, फ्यूचर में ट्रेड करें, बट अब वो काफ़ी हद तक ख़त्म कर दिया, ऑलमोस्ट ख़त्म कर ही दी है। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन बचता है कि ऑप्शन बाइंग का, कि कम मार्जिन में कैसे ज़्यादा पैसा कमा पाए। इस वजह से काफ़ी लोग ये गलती करते हैं, उनको पता नहीं रहता कि कौन सी स्ट्राइक की कॉल खरीदनी चाहिए, कौन सी स्ट्राइक की पुट खरीदनी चाहिए, कौन सी एक्सपायरी को चयन करना चाहिए। अगर वो technical analysis भी सीख लेता है तो उनको ये नहीं पता चलता कि कौन से टाइम फ्रेम में किस तरीके का ट्रेड बनाए। ये सबसे बड़ी ट्रेडर्स की प्रॉब्लम है, वो मैं यहाँ पे सॉल्व करने वाला हूँ। अब मैं डायरेक्टली दोस्तों आपको दिखाना चाहूँगा, एग्जाम्पल के तौर पर आपको समझना पड़ेगा कि ट्रेड आपको किस तरीके से करना है। अब सोचिए कि आपने चार्ट देखा, अब आपको technical analysis आता है। देखो मैं आप जो चीजें सिखा रहा हूं आपको, उसके लिए आपको technical analysis आना चाहिए, चाहे बेसिक technical analysis है उसके अकॉर्डिंगली आप ट्रेड बना सकते हैं। तो पहले आपको पैटर्न्स को आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि पैटर्न्स को आइडेंटिफाई किस तरीके से करें। तो पैटर्न को आइडेंटिफाई करने के लिए आपको क्या चीज देखनी है, एग्जाम्पल के तौर पर हम देखते हैं निफ्टी। अभी मैं फिलहाल इंडेक्स की बात कर रहा हूं, वो आप चाहे तो स्टॉक्स में भी इसी तरीके से काम कर सकते हैं। पहले निफ्टी की बात करना जरूरी है। एग्जाम्पल के तौर पे हमने कल बताया था कि भैया फोर आवरली चार्ट पे पैटर्न बना है जिसको बोलते हैं डार्क क्लाउड कवर पैटर्न। अब हमने देखा कि भैया यहाँ पे फोर आवरली चार्ट पे डार्क क्लाउड कवर पैटर्न बना हुआ है। अब डार्क क्लाउड कवर पैटर्न के हिसाब से जो सेलिंग बनती है इसकी, वो बनती है, आ, मैं एग्जैक्टली आपको बता देता हूँ, सत्रह हजार दो सौ के आसपास मान लो सेल बनता है, सत्रह हजार चार सौ पचास का क्या है एसएल है। सबसे पहले आपको क्या करनी है, कॉल निकालनी है। तो आपने कॉल खुद से जनरेट करनी है कि सेलिंग प्राइस क्या है, एसएल क्या है, और टारगेट आपने लिया मान लो सोलह हज़ार नौ सौ का। सोलह हज़ार नौ सौ का दोस्तों टारगेट लिया आपने और सोलह हज़ार नौ सौ से सोलह हज़ार सात सौ के आसपास का टारगेट लिया। अब आपने देखना है कि यार ठीक है, मैंने देख लिया कि मेरे को एक कॉल मिल गई, मैंने कॉल अपने हिसाब से जनरेट करी है, मैंने पूरा technical analysis कर लिया। अब ये technical analysis आपका सही है, आपने बिल्कुल सही तरीके से करा, हो सकता है आपका टारगेट भी आ जाए, बट सबसे बड़ी गलती आप करते हैं कि आप स्ट्राइक का चेंज नहीं कर पाते। अब देखो, सबसे अब आप फ्यूचर में काम करेंगे तो आपको प्रॉफिट और नुकसान भी उसी हिसाब से होगा। अब आप चाहते हैं कि मार्जिन कम में काम करें, फ्यूचर में मार्जिन ज़्यादा लगेगा और चाहते हैं कि मैं मैं कम मार्जिन में इस तरीके का ट्रेड बना लूँ, तो आप क्या करते हैं, या तो आप क्या करेंगे एट द मनी की कॉल सॉरी पुट परचेज करना पसंद करेंगे, या ओटीएम में चले जाएंगे अगर थोड़ा मार्जिन ज़्यादा है आपके पास तो आप आईटीएम में जा सकते हैं। आईटीएम बहुत बेटर रहता है दोस्तों, मैं यही फेवर करता हूँ कि आप आईटीएम में जाइए, क्योंकि आईटीएम का एक तो डेल्टा ज़्यादा होता है और दूसरी सबसे बड़ी बात होती है कि इसमें रिस्क क्या होता है, लिमिटेड होता है। हालांकि इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ कि आप फ्यूचर से बेटर ये है कि आप आईटीएम की ऑप्शन में काम करें, वो ज़्यादा बेटर रहता है। एक तो उसका अगर आपके फेवर में जाता है स्टॉक तो डेल्टा भी उस हिसाब से बढ़ता है, और अगर आपके फेवर में नहीं भी जाता तो आपका रिस्क जो होता है यहाँ पे लिमिटेड होता है, बट फ्यूचर में क्या है, रिस्क अनलिमिटेड हो जाता है। अब मान लो कि यहाँ पे मैं थोड़ा फ्यूचर में भी ऐड करना चाहूँगा, क्योंकि फ्यूचर ऑप्शंस मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपने एग्जाम्पल के तौर पे, मैं आपको बोर्ड पे लेके जाता हूँ और बोर्ड पे आपको समझाऊंगा, एग्जाम्पल के तौर पे आपने क्या करा, सत्रह हज़ार दो सौ की आपने क्या करी यहाँ पे, या सत्रह हज़ार दो सौ पे आपने क्या फ्यूचर सेल कर दिया। अब फ्यूचर आपने सेल करा और आपको पता है कि आपका टारगेट सोलह हज़ार नौ सौ है। अब सोलह हज़ार नौ सौ आपका टारगेट है, बट देखो अब आपने एसएल भी ले लिया, एग्जाम्पल के तौर पे एसएल लिया आपने सत्रह हज़ार चार सौ पचास का, मार्केट क्लोज हो गया उस दिन सत्रह हज़ार तीन सौ पे क्लोज हो गया या तीन सौ पचास पे क्लोज हो गया, तीन सौ पे क्लोज मान लिया हमने। अब आपको पता है कि आपका स्टॉप लॉस सत्रह चार सौ पचास है, बट अब जो स्टॉप लॉस है वो Intraday में लगता है। आपको पता है स्टॉप लॉस क्या है, वो Intraday में लगेगा, वो नेक्स्ट डे नहीं लगेगा, आपको नेक्स्ट डे खुद लगाना पड़ेगा। और एक स्टॉप लॉस आज आपने लगाया वो ऐसा नहीं है कि वो कल भी वैलिड रहेगा, आपको नेक्स्ट डे खुद से स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा उसमें। अब मान लो खुल गया मार्केट सीधा सत्रह हज़ार छह सौ, अब सत्रह हज़ार छह सौ खुल गया, ऐसा भी तो होता है ना तीन सौ पॉइंट ऊपर दो सौ पॉइंट ऊपर खुल जाता है मार्केट। अब आपने देखा सत्रह हज़ार छह सौ के आसपास क्या है, मार्केट ओपन हो गया है। अब सत्रह हज़ार छह सौ पे मार्केट ओपन हो गया है और आपका एसएल क्या था सत्रह चार सौ पचास का था, तो ये जो डिफरेंस है, यानी कि आपने देखा था जब हमने ट्रेड बनाया था तो आपका एसएल कितना था, 250 पॉइंट्स का था। इसको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, बेसिक चीजें हैं दोस्तों, बट ये काम की है। अब आपका स्टॉप लॉस क्या था, 250 पॉइंट्स का था, बट सत्रह छह सौ पे खुला और यहाँ पे आपको समझ नहीं आएगा मैं क्या करूं कि भैया ये तो गैप अप खुल गया, मेरा स्टॉप लॉस भी जंप हो गया, मैं क्या करूं, या तो इस रेट पे पोजीशन काट दूं या फिर वेट कर लेता हूं नीचे आने का। तो क्या होता है कि यहाँ पे कई लोग ना पोजीशन काट नहीं पाते और मार्केट सीधा सत्रह छह सौ, सात सौ, आठ सौ, नौ सौ और वो पूरा फंड खत्म हो जाता है। मान लो सत्रह छह सौ पे खुला, सत्रह छह सौ पे आपने क्या पोजीशन क्या करी, काट दी, तो होगा क्या यहाँ पे फोर हंड्रेड पॉइंट का जो टू फिफ्टी पॉइंट का आपका नुकसान था वो फोर हंड्रेड पॉइंट में कवर हो जाएगा। तो यहाँ से आप इंटू फिफ्टी कर लीजिएंगे, वो टोटल क्या है आपका नुकसान है। बट वहीं पे अगर हम दोस्तों आईटीएम पे जाते हैं, इसको समझेंगे, हम क्या करते हैं आईटीएम पे जाते हैं और हमने देखा कि सत्रह हजार दो सौ का रेट चल रहा है और हमने क्या करा, हम चाहे तो एट द मनी की कॉल भी खरीद सकते, पुट भी खरीद सकते हैं। हमने क्या करा, सत्रह चार सौ की पुट खरीद ली। अब पुट खरीद ली, मान लो कितने की बड़ी वो मैं एग्जाम्पल के तौर पे, चाहे मंथली पे काम करा हमने, मंथली पे ही काम करते हैं हम, हमने मान लो दो सौ रुपये पे खरीद ली, हमने दो सौ रुपये पे क्या पुट खरीद ली इसकी। अब दो सौ रुपये पे हमने क्या है पुट खरीदी इसमें, और हमें पता है कि अगर मार्केट कितना भी ऊपर चल जाए, सत्रह छः सौ, सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, हज़ार चल जाए, तो हमारा मैक्सिमम लॉस क्या है वो टू हंड्रेड पॉइंट का है। बट इस केस में क्या होगा कि आपने क्या करी है, वो आईटीएम पुट ली है, आपने आईटीएम पुट ली है, तो उसमें होगा क्या, अगर मार्केट सत्रह हज़ार आएगा, सत्रह सोलह नौ सौ आएगा, तो इस हिसाब से इसका डेल्टा बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता है। आपको पता है कि एट द मनी का डेल्टा पॉइंट फाइव होता है और इन द मनी का डेल्टा उसी तरीके से बढ़ता है। हो सकता है सत्रह चार सौ का जो डेल्टा है वो पॉइंट सेवन हो, और जैसे ही मार्केट सत्रह एक सौ, सत्रह हज़ार सोलह नौ सौ आएगी तो वहाँ पे इसका डेल्टा उस हिसाब से इंक्रीज होगा और पॉइंट नाइन फाइव वन के आसपास उसका डेल्टा भी हो सकता है। तो उस हिसाब से मार्केट नीचे जाएगा, तो ये फ्यूचर की तरह ही काम करेगा और इसका जो रिस्क है वो क्या रहता है, लिमिटेड रहता है। इसलिए मैं कहता हूँ भैया फ्यूचर हैज नो फ्यूचर, और ऑप्शंस में काम करेंगे तो बेटर है, बट ऑप्शन को किस तरीके से समझ के काम करना है उसकी नॉलेज लोगों को नहीं होती। वो सिर्फ सोचते हैं भी कॉल पुट खरीद लो, मार्जिन का मैं तो ओटीएम खरीद लो, मार्जिन ठीक ठाक है तो एट द मनी खरीद लो, और अगर मार्केट आपके फेवर में नहीं जा रहा तो उसको एवरेज कर लो, स्टॉप लॉस लगाना नहीं है, वीकली एक्सपायरी पे काम करना है। ये जो कचरा भरा हुआ है ना अपने अपने दिमाग में, उसको हटा दो। ऑप्शन बाइंग में पैसा बनता है, लोग बना रहे हैं, बट वही है ना अपनी जिद है, बस एवरेजिंग करना, लॉस में एवरेजिंग करना। उस वजह से क्या होता है कि जब मार्केट आपके फेवर में नहीं जाता, अगेंस्ट चलता है और उसमें सारा फंड खत्म हो जाता है। रीजन क्या है मार्केट का नुकसान का, वो मैं आपको बता रहा हूं। अब, अब हम जाते हैं वापस से बोर्ड पे और बोर्ड पे हम आपको समझाते हैं। ये आपको समझ में आया दोस्तों कि टारगेट हमने लेना है तो बेसिकली क्या है, हम कोशिश करेंगे कि आईटीएम की हम पुट खरीद सकते हैं। अब सबसे बड़ी बात, अब ये तो आपको कॉन्सेप्ट पूरा समझ में आ गया। अब यहाँ पे एक और चीज़ है जो समझाने वाली बात है, वो ये है कि अगर मान लो सत्रह दो सौ में आपको सेल करना, सोलह नौ सौ का आपका टारगेट है, सत्रह चार सौ पचास का आपका एसएल है, तो आप कोशिश ये करिए अगर आपके पास मार्जिन कम है तो एट द मनी पे खरीदिए। बट काफी लोग कहते हैं जी भाई एट द मनी का भी मार्जिन हमारे पास अवेलेबल नहीं होता, तो एट द मनी का भी मार्जिन अवेलेबल नहीं होता तो कोशिश करिए कि आप डीप ओटीएम पे ना जाए, आसपास की ओटीएम लीजिए। अगर आपको लग रहा है सत्रह दो सौ तो सत्रह एक सौ या फिर सत्रह हजार पे क्या करें आप, इसकी आप क्या पुट खरीद सकते हैं। बट इसमें भी दोस्तों एक चीज ये है कि कभी भी आप लिख लो, नोट कर लो, आप इसको नोट कर लो, आप जो पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं ना इसको रोज बोला करो आप कि कभी भी अगर आप ओटीएम की, ओटीएम में ओटीएम का कॉल या पुट आप खरीद रहे हैं तो उसमें वीकली एक्सपायरी पे काम नहीं करेंगे। मैं स्पेशली बैंक निफ्टी निफ्टी के बारे में बात कर रहा हूं कि कभी भी आप ओटीएम पे जाएंगे तो कभी भी वीकली एक्सपायरी पे काम नहीं करेंगे, क्योंकि उसके जीरो होने के चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। मैं आपको कहता हूं कि भैया आप चालीस हज़ार रुपये लगाओ, मान लो किसी ट्रेड में चालीस हज़ार रुपये लगाओ, बट उसमें नुकसान के चांसेस हैं वो बीस से तीस परसेंट है। और एक जगह दोस्तों आप चालीस हज़ार की जगह पाँच हज़ार रुपये लगाओ किसी ट्रेड में, मैं ट्रेड की बात कर रहा हूँ, और उसमें नुकसान के चांसेस 99.9 परसेंट है। तो आप किसमें जाना पसंद करोगे? 40 परसेंट इन्वेस्ट करना पसंद करोगे, 40 परसेंट का चालीस हज़ार का ट्रेड लेना पसंद करोगे, पाँच हज़ार का? आप कहोगे पाँच हज़ार का कर लूँगा, कोई बात नहीं, उसमें प्रॉफिट के चांसेस काफ़ी कम है और नुकसान के चांसेस बहुत ज़्यादा है। वही लोग ये करते हैं कि उनके पास पाँच हज़ार रुपये होते हैं, दस हज़ार रुपये होते हैं, वो डीप ओटीएम पे चले जाते हैं, वो भी वीकली एक्सपायरी पे चले जाते हैं, सोचते हैं प्रीमियम कम है, बट उसमें प्रॉफिट के चांसेस बहुत कम होते हैं और नुकसान के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसका बेनिफिट ऑप्शन राइटर उठाते हैं। उन्हें पता है कि भैया चमत्कार डेली डेली नहीं होते। अगर आप हिस्ट्री निकाल के देखेंगे तो बहुत कम ऐसा हुआ है कि मार्केट में अनएक्सपेक्टेड मूवमेंट बहुत कम देखने को मिली है। और कहना चाहूँगा दोस्तों कि चमत्कार डेली नहीं होते हैं, कभी कभार वंस इन अ वाइल देखने को मिल जाते हैं। और उन चमत्कार में भी अगर आपने कुछ पैसा कमा लिया, मतलब मैं मूवमेंट की बात कर रहा हूँ बेसिकली, बड़ी मूवमेंट की, तो वो आने वाले टाइम पे आप गवा देंगे। आप समझिए। तो कभी भी वीक, वैसे तो वीकली ऑप्शन पे, वीकली एक्सपायरी पे तो काम करना ही नहीं चाहिए मेरे हिसाब से, मंथली पे जाओ। बट अगर आप ओटीएम पे जा रहे हैं और उसमें वीकली एक्सपायरी कर रहे हैं तो वो सबसे बड़ा गुनाह है, वो क्राइम है एक्चुअल में। वो क्राइम किस लिए? वो आप अपने पैसों का गला घोट रहे हो, समझिए। पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये जो आप कह रहे हो ना लगा दिए, तो वो यार वो पाँच हज़ार रुपये की वैल्यू है एक्चुअल में। वो पाँच हज़ार रुपये आपने पता नहीं कैसे कमाए होंगे। आप चाहे बिजनेस कर रहे होंगे, चाहे आप जॉब कर रहे होंगे, आपने कितना एफर्ट दिया होगा, वो उसकी वैल्यू है एक्चुअल में। अगर आज मैं भी हूँ, मैं भी वैल्यू करता हूँ, मैं आज सौ रुपये की भी वैल्यू करता हूँ, मैं दो सौ रुपये की भी वैल्यू करता हूँ। और देखो आपको भी वैल्यू करनी चाहिए। आप मार्केट में एक पैनी भी लगा रहे हैं ना, तो आपको सोचना चाहिए कि यार ये जो पैनी मैं लगा रहा हूँ, कुछ भी मैं लगा रहा हूँ, इसकी वैल्यू कितनी है। बेटर ये है कि आप कोशिश करिए कि मैं उतना पैसा मार्केट में लगाऊँ जिसमें जो रिस्क मैनेजमेंट है उसको मैं प्रॉपर तरीके से कर पाऊँ। हाँ, चाहे आपने पैसा कम लगा दिया और आप सोच रहे हो कि प्रॉफिट के चांसेस बहुत कम है, नुकसान के चांसेस ज़्यादा है, बट अगर कुछ ऐसा हो गया तो मैं ज़्यादा पैसा कमा लूँगा, तो भाई कभी नहीं पैसा बनता। मैं अपना ना एक्सपीरियंस आपसे शेयर कर रहा हूँ एक, हालांकि मैं, चलो मैं बता देता हूँ आपको। अभी कुछ दिन पहले मेरा गोवा में सेमिनार था, तीन चार दिन का वर्कशॉप था, तीन दिन का। तो उसमें हुआ क्या था कि मैं किसी के कहने पे कैसीनो चला गया था। मैं देखने गया था होता क्या एक्चुअल में, क्या है, मतलब लोगों की मेंटेलिटी क्या है। मैं गया कैसीनो में और मैंने देखा वहाँ पे कि यार एक्चुअल में कैसीनो में जो खेल रहे थे ना बंदे, गोवा के कैसीनो में जो खेल रहे थे लोग, वो ज़्यादातर पता कौन थे? मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास। ज़्यादातर मैं लोग बता रहा हूँ आपको, मतलब अगर मैं आपको कहना चाहूँ तो 80 परसेंट लोग थे मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास, और 80 परसेंट नाइन्टी परसेंट लोग थे, और दस परसेंट होंगे जो हायर क्लास होंगे, वो जो मौज मस्ती के लिए खेलते हैं। और वो मैंने देखा कि दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार की कोई वैल्यू ही नहीं है। अगर आप वहाँ पे देखेंगे तो मतलब हर आदमी नुकसान कर रहा है।
अगर आप उसको समझेंगे तो देखेंगे मतलब लोगों के अंदर ये है कि मैं बस एक दिन में ना अमीर हो जाऊँ। इसी वजह से दोस्तों बेसिकली ऑप्शन भी यही है। Option Buyer एक्चुअल में ऑप्शन बाइंग गलत नहीं है। अगर आप टेक्निकल चार्ट्स का सही से यूज़ करेंगे, मैं आगे टेक्निकल चार्ट्स पे आपको समझाऊंगा, बट मेरे हिसाब से लगता है कि लोग ना एक दिन में अमीर होना चाहते हैं, दो दिन में अमीर होना चाहते हैं। इस वजह से वो क्या करते हैं, कम पैसा लगा के ज़्यादा पैसा कमाने की कोशिश करते हैं। तो मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है कि आप इसे अगर स्टडी करके काम करेंगे तो बेटर रहेगा। अब आ जाते हैं दोस्तों टेक्निकल चार्ट्स पे। टेक्निकल चार्ट का यूज़ हम किस तरीके से ऑप्शन बाइंग में कर सकते हैं। हो सकता है वीडियो थोड़ी सी लेंथी हो जाए, बड़ी हो जाए, बट मैं सोच रहा हूँ कि आपको पूरा एलोबरेट करके आपको समझाऊँ, जैसे हम क्लासेस में पढ़ाते हैं ना वैसे ही आपको पढ़ा रहा हूँ मैं। अब ये समझ में आया आपको कि कैसे आप क्या कर सकते हैं कि आप एट द मनी पे जा सकते हैं। अगर आप ओटीएम पे जाते हैं तो वीकली एक्सपायरी पे काम नहीं करना, और बेटर ये है कि आप वीकली एक्सपायरी पे काम ना करो। अब चार्ट का यूज कैसे करना है अब आपको दिखाता हूं। अब ये क्या है, फोर आवरली का चार्ट है। ये क्या है, फोर आवरली। अब आप हम आवरली चार्ट लिखते हैं, फोर आवरली लिखते हैं, उसका मतलब चार घंटे की कैंडल, एक घंटे की कैंडल। अब कभी भी कोशिश करिए कि कभी भी आप बड़े टाइम फ्रेम की कैंडल पे काम कर रहे हैं, ये को पॉइंट आप लिख लीजिए, कभी भी आप बड़े टाइम फ्रेम की कैंडल पे काम करें, फोर आवरली का मतलब चार घंटे में कैंडल बनते हैं, उसके टारगेट आने में दो चार दिन लग जाते हैं, तो उसमें आप ओटीएम पे तो काम करेंगे ही नहीं, कोशिश ये करेंगे कि आप आईटीएम की तरफ जाए। काफी ऐसे लोग हैं जो कहते हैं जी भैया आपने बोला था कि निफ्टी गिरेगी, निफ्टी तीन दिन से नहीं गिर रही, मेरा थीटा डिके हो रहा है, मैं क्या करूं। <laughs> तो भैया मैं आपको कहना चाहूंगा कि बड़े टाइम फ्रेम पे कभी भी जब आप काम करते हैं, ट्रेड बनाते हैं, हो सकता है टारगेट एक दिन में भी आ जाए, दो दिन में भी आ जाए, हो सकता है तीन चार दिन पांच दिन में टारगेट ना आए। स्टॉप लॉस की मैं बात नहीं कर रहा, स्टॉप लॉस कट जाए तो नुकसान वैसे ही होना है, लिमिटेड रिस्क है। और अगर इस बीच में भी घूमता रहता है, क्योंकि 300-400 पॉइंट्स का अगर इसमें देखेंगे तो गैप रहता है, तो इसमें भी थीटा डिके बहुत तेजी से होता है। और उसमें आपने अगर वीकली एक्सपायरी पे काम कर रहे हैं तो, तो भाई जीरो होने के चांसेस हैं। मैं मानता हूँ काफ़ी ऐसे लोग हैं समझाने के बावजूद भी वीकली एक्सपायरी पे काम करते हैं, बट कहना चाहूँगा कभी भी आ, मैं कहना चाहूँगा कि फोर आवरली चार्ट पे, डेली पे, वीकली पे, मंथली चार्ट पे भैया कान पकड़ लो, वीकली एक्सपायरी पे काम नहीं करना, जीरो हो जाएगा। और उसमें भी क्या करते हैं लोग, तीस चालीस हज़ार रुपये अकाउंट में होते हैं, उसमें क्या करते हैं ओटीएम की क्या करते हैं, पुटे खरीद लेते हैं, अगर उन्हें लग रहा है मार्केट नीचे है, उसमें भी आप क्या क्वांटिटी बढ़ा देते हैं। भाई साहब एक और चीज़, दस लॉट ले लिए मैंने, अरे भाई दस लॉट क्यों लिए, मंथली एक्सपायरी पे आप आ, काम कर लेते एट द मनी पे, उसमें एक लॉट में भी आपका काम हो जाता, बट नहीं क्वांटिटी कराएंगे तो ये भैया गैम्बलिंग नहीं है, कैसीनो नहीं है ये, आप समझे। तो फोर आवरली चार्ट पे कभी भी आप काम नहीं करेंगे, वो भी वीकली एक्सपायरी पे। और अगर काम करने का बहुत इच्छा है, करना है, तो कोशिश करेंगे कि आप आईटीएम की तरफ जाए। और अगर आपको लगता है कि भाई मेरा मार्जिन कम है, फोर आवरली चार्ट पे पैटर्न बना है और मैं ओटीएम ही ले सकता हूं, तो भैया उसमें काम नहीं करेंगे, समझे, उसमें काम नहीं करेंगे। और उसमें भी कई बार क्या होता है कि लोगों के पास मान लो दस, किसी के पास दस हज़ार रुपये हैं, अब दस हज़ार रुपये हैं, वो कहता है जी मेरे को पैटर्न मिल गया है यहाँ पे डार्क क्लाउड कवर पैटर्न, और मुझे लगता है कि मार्केट गिरेगा, तो वो क्या करते हैं, उनके पास दस हज़ार रुपये हैं या पाँच हज़ार रुपये हैं, तो उनके पास क्या होता है कि वो फिर सोलह हज़ार नौ सौ की उसमें चले जाते हैं, पुट में चले जाते हैं। आप भी ऐसे काफ़ी लोगों की कॉल आए थे, सोलह हज़ार नौ सौ की पुट ले रखी है जी, आपने कहा था सोलह नौ सौ आएगी, वो भी वीकली, कल आ जाएगी क्या?
भाई ये तो बिल्कुल एक कहना चाहूँगा, ये तो बिल्कुल ही मतलब मैं कह रहा हूँ कि आपका अपने पैसों का गला घोट रहे हो आप। सोचो, क्योंकि देखो ये ट्रेड आप बनाते हो, मैं ज़्यादा थोड़ा सा मैं क्या है कि जो लोगों की क्वेरीज आती है डेली बेसिस पे, मैं उसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ, मैं कोई ज्ञान नहीं बांट रहा आपको कि ऐसे करोगे तो ऐसा हो जाएगा, इतने पैसे कमा लोगे। बट ये ये एक्चुअल में जो काफ़ी लोग क्या है कि ये जो रियल प्रॉब्लम है ना उसके ऊपर बात नहीं करते, वो बड़ी बड़ी बातें सपने दिखा रहे हैं, सारी चीज़ें कर रहे हैं, बट एक्चुअल में रियल प्रॉब्लम ये है लोगों की जो उनको समझ ही नहीं आ रहा कि भाई स्ट्राइक का चेन कैसे करें, टेक्निकल चार्ट कैसे देखें। तो ये एक्चुअल में रियल प्रॉब्लम है, मैं वो सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो कभी भी अगर आपको लग रहा है कि मेरा टारगेट सोलह नौ सौ का है, टेक्निकल चार्ट आपने देखा सोलह नौ सौ का टारगेट है, तो टारगेट पे चाहे आपका टारगेट सत्रह पाँच सौ चाहे सोलह नौ सौ, तो ये नहीं है कि जो टारगेट है उसकी कॉल खरीद लेंगे। काफी लोग ये प्रॉब्लम मतलब ये गलती, खैर आपने ना पंद्रह पाँच सौ की वो दी थी ना कि पंद्रह पाँच सौ आएगा, तो हमने पंद्रह पाँच सौ मतलब सत्रह आठ सौ का रेट चल रहा है निफ्टी का, पंद्रह पाँच सौ के पुट्टे खरीद रखे हैं भाई साहब लोगों ने भर भर के। वो कब आएगा जी? पैसा कमाया उन्होंने, मार्केट गिरा पैसा कमाया, बट वो चांसेस दोस्तों वो बहुत ज़्यादा कम होते हैं, बहुत ज़्यादा कम होते हैं। तो कभी भी जो कोई टारगेट है उसकी आप क्या करेंगे, पुटे या कॉल नहीं खरीदेंगे, क्योंकि टारगेट बड़ा होता है और वो वहां तक नहीं जाता, क्योंकि पे ऑफ भी आपको समझना पड़ेगा ना। अब आपने मान लो सोलह हजार नौ सौ की क्या करी आपने पुट खरीद ली, चाहे पचास रुपए पे खरीदी, अब इसका पे ऑफ क्या होगा, सोलह हजार आठ सौ पचास होगा, सोलह हजार आठ सौ पचास के नीचे जाएगा वो आपका प्रॉफिट है। टारगेट आ भी गया एक्सपायरी वाले दिन तो भी वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। कई लोगों को पे ऑफ्स नहीं आते, पता ही नहीं होता पे ऑफ्स क्या होते हैं। आप समझिए बात को, तो इनको समझना भी बहुत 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 ज़्यादा जरूरी होता है। अब दूसरी बात यहाँ पे समझेंगे। अब मान लो हम स्टॉक का चार्ट देखते हैं, कोई भी स्टॉक का एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं, कोई भी स्टॉक देख लेते हैं। आ, हम एक काम करते हैं, आ, मैं अभी फिलहाल लगा देता हूँ आपके सामने विप्रो का चार्ट लगा देता हूँ। चलो अभी विप्रो में भी काफ़ी लोगों ने यही गलती करी थी। विप्रो में हुआ क्या था, फोर आवरली चार्ट पे पैटर्न बना था जिसको बोलते हैं हम शूटिंग स्टार पैटर्न। अब ये क्या था, शूटिंग स्टार पैटर्न बना था किसमें, विप्रो के चार्ट में, और सेलिंग जो बनती थी वो 595 के नीचे के नीचे क्या कर सकते हैं, पोजीशन अपनी शॉर्ट में बना सकते हैं। स्टॉप लॉस क्या था, छह सौ सोलह रुपए का था। अब काफी लोगों ने क्या करा, हमने टारगेट इसमें दिया था 580 का, तो काफी लोगों ने क्या करा, 580 की क्या करी, पुट्टे खरीद ली। क्यों खरीद ली, मंथली एक्सपायरी होती है उसमें, इसमें वीकली एक्सपायरी नहीं होती। वो सोचे भैया जो टारगेट दिया वहां तक आएगा तो उनका पैसा बन जाएगा, बट ऐसा नहीं होता है। अब इस केस में भी वही है दोस्तों कि फोर आवरली का चार्ट है, फोर आवरली का चार्ट है और फोर आवरली के चार्ट में टाइम लगता है। तो काफी तो काफी लोगों ने क्या करा था, उन्होंने ओटीएम की क्या करी थी, पुटे खरीद ली थी, जो कि बिल्कुल गलत था। और मार्केट ने देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी कि आठ कैंडल यहाँ पे बनाई और काफी लोगों का थीटा डिके हो गया। और जब वो नुकसान बढ़ गया तो उन्होंने क्या करा, अपनी पोजीशन काट दी और उसके बाद मार्केट ने लो बना दिया 597 का।
तो ये भी एक्चुअल में प्रॉब्लम है। तो कोशिश ये करिए कि अगर आपको ट्रेड बनाना ही है ऑप्शन में तो आप फोर आवरली पे काम नहीं करेंगे, फोर आवरली पे काम करेंगे तो आप कोशिश करेंगे एट द मनी पे काम करेंगे या फिर इन द मनी की तरफ जाएंगे, ओटीएम पे नहीं जाएंगे। और अगर आपको लग रहा है कि आपको Intraday में ही ट्रेड बनाना है ऑप्शन में, तो उसमें आपको कौन से टाइम फ्रेम का चार्ट देखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। कोशिश करिए कि उसमें आप थर्टी मिनट का चार्ट देखिए या फिर कोशिश करिए कि आप आवरली का चार्ट देखिए। मैं ये नहीं कह रहा कि इससे कम जाओ, पंद्रह मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट के चार्ट पे जाओ, वहाँ पे नहीं जाना है आपको। फिर तीस मिनट का चार्ट या फिर एक घंटे का चार्ट आपको देखना है और उसके हिसाब से Intraday में या फिर B T S T, S T B T अपनी पोजीशन आप बना सकते हैं। बट मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप ओटीएम पे ना जाएं। ओटीएम पे कभी भी आप कॉल पुट खरीदते हैं तो उसमें नुकसान के चांसेस ज़्यादा होते हैं। चाहे कितना भी आपको technical analysis आए, भगवान भी आके आपको technical analysis समझा दे, मगर दोस्तों मूवमेंट होती है या नहीं होगी वो आपको कोई भी नहीं बता सकता। कोई भी टेक्निकल एनालिस्ट ये नहीं बताएगा कि आज मूवमेंट होगी कल मूवमेंट होगी। वो आपको एक टारगेट या फिर एक एसएल दे देगा, वो आप अपनी एनालिसिस से भी निकाल सकते हैं। अगर मान लो मार्केट बीच में कंसोलिडेट हो गया तो वहां पे ऑप्शन बायर्स को नुकसान होता है। और वहीं पे अगर आप वीकली एक्सपायरी पे काम करेंगे, फोर आवरली के चार्ट पे या फिर डेली के चार्ट की तरफ जाएंगे तो उसमें टारगेट्स आने में टाइम लगते हैं। जब तक आपका टारगेट आता है तो थीटा बहुत ज़्यादा डिके हो जाता है और आपने ओटीएम की अगर कोई ऑप्शंस बाय करी होती है तो उसमें थीटा और भी ज़्यादा जल्दी से डिके होने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं। और अगर वहीं पे अगर आप निफ्टी बैंक निफ्टी में काम करें और वीकली ऑप्शन पे जाते हैं तो, तो आप क्या कर रहे हैं, सुसाइड कर रहे हैं। और जैसे कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि आपका नुकसान होने के चांसेस तो काफ़ी रहते ही रहते हैं और उसमें आप क्या करते हैं कि एवरेजिंग करते हैं जिसमें आपको और भी ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो ये कुछ बेसिक्स प्रॉब्लम्स हैं जिसको आप सॉल्व कर सकते हैं। कोशिश करिए कि टेक्निकल चार्ट देखने के लिए आपको थोड़ा टाइम फ्रेम के कॉम्बिनेशन को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे अगर कोई ट्रेड बनाते हो थर्टी मिनट के चार्ट पे, आवरली के चार्ट पे बनाइए। और ऑप्शन बाइंग गलत नहीं है, आप चाहे तो कोई डेली चार्ट पे भी बना हुआ पैटर्न है उसमें भी ऑप्शन बाइंग कर सकते हैं, बट कोशिश करिए कि आप इन द मनी की तरफ जाएं। उसमें मार्जिन ज़्यादा लगता है मैं मानता हूं, तो उतना मार्जिन लेके आप एटलीस्ट ट्रेड करें। नहीं तो सबसे बेटर ऑप्शन है कि आप स्ट्रेटेजीज बनाइए। स्ट्रेटेजीज बनाना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको लग रहा है कि स्ट्रेटेजीज बना के काम कर सकते हैं तो स्ट्रेटेजी बना सकते हैं। बहुत सारी मार्केट में स्ट्रेटेजी है, जैसे कवर्ड कॉल आप बना सकते हैं, इसके साथ साथ बुल एंड बियर स्प्रेड आप बना सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप देखें कि अगर आपका पैसा थोड़ा ज़्यादा है और आपको लग रहा है कि मैं हेज करके पैसा बनाना चाहता हूँ, तो वहाँ पे आप स्ट्रेडल बना सकते हैं, आप लॉन्ग स्ट्रेडल बना सकते हैं जब लगता है कोई इवेंट आने वाला है। आपको लग रहा है मार्केट बिल्कुल ही मार्केट मूवमेंट नहीं है तो शॉर्ट स्ट्रेडल बना सकते हैं, स्ट्रैंगल बेच सकते हैं, बहुत बेटर है। मैं स्ट्रैंगल बाय फे, के फेवर में नहीं हूँ, बट मैं कहना चाहूँगा स्ट्रैंगल बेच के पैसा कमा सकते हैं। ये बहुत सारी स्ट्रेटजीज हैं दोस्तों जिसको सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और technical analysis के साथ तो बहुत अच्छी तरीके से काम करती है। हाँ, कहना चाहूँगा जब आप स्ट्रेटजीज बनाते हैं तो technical analysis की वहाँ पे जरूरत पड़ती है। अगर आप नेकेड पोजीशन बनाते हैं तो कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है जो मैंने आज की वीडियो में आपको बताया है। तो जो नोट्स जो आपको पॉइंट लिखवाए हैं दोस्तों वो आप अपना ध्यान में रखेंगे कि आप ओटीएम की अगर आप कॉल पुट खरीदते हैं तो वीकली ऑप्शन पे ना जाए, आप एट द मनी पे काम करें या फिर इन द मनी की तरफ जाए। और कुछ पॉइंट्स और थे जो मैंने आज की वीडियो में आपको बताए थे। और एक चीज़ और है कि ऑप्शन बाइंग अगर आप कर रहे हैं तो ज़बरदस्ती की ऑप्शन बाइंग करने के लिए आप पाँच दस पंद्रह मिनट का चार्ट यूज़ ना करें। और जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं कि आप को फ्यूचर से बेटर ऑप्शन रहता है, रीज़न उसका क्या है कि उसमें रिस्क क्या होता है, लिमिटेड होता है। और फ्यूचर में अगर आप काम कर रहे हैं तो कहना चाहूँगा उससे बेटर है कि आप ऑप्शंस में काम करें। और ऑप्शंस में क्या होता है कि लिमिटेड लॉस होता है और फेवर में जाता है स्टॉक, तो उस तरीके से जब डेल्टा इंक्रीज होता है तो वो उस हिसाब से काम भी करता है। तो ये बेसिक प्रॉब्लम्स हैं और उसके सॉल्यूशंस हैं जो मैंने आज की वीडियो में दिए हैं। ये हर आदमी की प्रॉब्लम है जो मार्केट में ऑप्शन बाइंग करता है। तो आशा करूंगा कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे उन लोगों के लिए जिनको ऑप्शन बाइंग करते समय प्रॉब्लम्स होती है। और टेक्निकल चार्ट दोस्तों इसमें अहम भूमिका निभाता है। अगर मैं इसको बहुत डिटेल में समझाऊँ तो वीडियो एक दो तीन घंटे की भी हो जाएगी और टॉपिक ख़त्म नहीं होगा। इसमें मैं आपको एक एक कैंडल्स समझाऊंगा, कैसे बाइंग करते हैं, कैसे सेलिंग करते हैं, और इसके साथ साथ ऑप्शन का, ऑप्शन में कैसे काम कर सकते हैं। इसके ऊपर मैं सोच रहा हूँ कि एक दिन में दोस्तों कवर नहीं होगा, उसके लिए आपको technical analysis सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो कहना चाहूँगा दोस्तों, कोई भी शुरुआत करें technical analysis सीख के करिए। technical analysis सीखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। आप technical analysis सीखने के लिए क्या कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं। वेबसाइट है W W W dot chartanalysis dot C O dot in. यहाँ पे जाइएगा, यहाँ पे जाके आप हमारा technical analysis का कोर्स है, ये देखिएगा दोस्तों। technical analysis में ये का कोर्स सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है, जिसमें 28 वीडियोस 10 आवर्स का कोर्स है, जिसमें candlestick chart pattern indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का कॉम्बिनेशन, डिमांड सप्लाई साइकोलॉजी सिखाया जाता है। बहुत ही एडवांस कोर्स है। इसमें अगर आप ये कर लेते हैं तो आपकी एक्यूरेसी 70 से 80% की हो जाएगी। कोई डाउट है, कोई क्वेरी मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। साथ साथ कहना चाहूँगा दोस्तों, इसमें बाय सेल कैसे करना है, क्या टारगेट होना चाहिए, क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए, उसके हिसाब से आप ऑप्शन में कैसे ट्रेड बनाएंगे, वो भी सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं। ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं इसमें। और कहना चाहूँगा इसमें आपको पर्सनल टेलीग्राम चैनल, संडे के वेबिनार्स और संडे वेबिनार करता हूँ। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं और साल में एक बार मीटअप भी करता हूँ। उसके साथ हमारा ऑप्शन स्ट्रेटेजी का कोर्स है जो कि बहुत बेटर है। अगर, अगर नए लोग, अगर आप नए हैं तो पहले आप टेक्निकल करिएगा, फिर आप चाहे तो ऑप्शन की तरफ जा सकते हैं, जो कि ग्यारह हज़ार रुपये का कोर्स है, जिसमें दोस्तों कहना चाहूँगा 59 वीडियोस है, 15 आवर्स का कोर्स है। इसमें option chain, option Greeks, option की स्ट्रेटेजी, उसके पे ऑफ्स, ये सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं। ग्रीक्स को समझना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब ऑप्शन बाइंग करते हैं तो आपको ग्रीक्स की नॉलेज नहीं होती। या आप, मैं जी ये फलानी फलानी स्ट्राइक पे काम कर रहा हूँ, और उससे पूछूंगा जी इसका डेल्टा क्या, पता ही नहीं है। आपको ये नहीं पता होता कि भैया जब स्पॉट मार्केट में चेंजेस हो गया तो उसके प्रीमियम में क्या चेंज होगा, स्पॉट मार्केट के बदलाव में चेंजेस होने में उसके प्रीमियम में कितने चेंजेस होंगे, ये भी आपको नहीं पता होता। अगर मान लो आपने सत्रह हज़ार दो सौ की कॉल खरीदी है और वो सत्रह हज़ार तीन सौ चली गई, तो आपने जो प्रीमियम खरीदा है उसमें कितने चेंजेस होंगे आपको नहीं पता होता।
अगर लॉस होगा, आपको बस ये पता होता है कि भैया ये एक्सपायरी है और इस एक्सपायरी पे यहाँ तक नहीं जाएगा तो जीरो हो जाएगा, बस आपको ये पता होता है। अगर सत्रह हज़ार चार सौ जाता है और दो दिन में जाता है तो ये प्रीमियम कितना बढ़ सकता है वो भी आपको नहीं पता। आपका टारगेट है, अगर आपका टारगेट आया, आपने अपने टारगेट के ऊपर, यानी कि आपने देखा सत्रह चार सौ का आपका टारगेट है, कोई भी तो आपने ट्रेड करा सत्रह चार सौ का टारगेट है, सत्रह चार सौ की अगर आपने कॉल खरीद ली और सत्रह चार सौ आ गया तो आपको आपको लगता है प्रॉफिट है, एक्चुअल में वो लॉस हो रहा होता है, क्योंकि एक्सपायरी वाले दिन, और मान लो एक्सपायरी आ गई, एक्सपायरी वाले दिन आपको पता होना चाहिए कि जो मैंने प्रीमियम है और जिस स्ट्राइक पे मैंने खरीदी थी, एग्जाम्पल के तौर पे सत्रह हज़ार चार सौ का आपने कॉल खरीदा, उस टाइम रेट चल रहा था सत्रह हज़ार दो सौ का, अगर आप देखेंगे फ्यूचर का रेट सत्रह दो सौ का, स्ट्राइक आपने चुन चुनी सत्रह चार सौ की, प्रीमियम था सौ रुपये, और वो सत्रह हज़ार चार सौ पचास चला गया, आपको मेरे रेट के ऊपर है, बट वो वहाँ पे दिखा रहा होगा एक्सपायरी वाले दिन जीरो। क्यों, क्या रीज़न है उसका? उसका रीज़न है क्योंकि आपको पे ऑफ्स की नॉलेज भी नहीं होती। आपको पता होना चाहिए कि भैया जो प्रीमियम है, जो स्ट्राइक मैंने चुनी है, उसके ऊपर ऐड करूंगा तो सत्रह पाँच सौ के ऊपर मुझे प्रॉफिट होगा एक्सपायरी वाले दिन। हाँ, अगले दिन ही सत्रह चार सौ गया तो आपका प्रॉफिट होगा। बट ये बेसिक चीज़ें दोस्तों आपको पता नहीं होती, डेल्टा नहीं पता होता आपको, गामा नहीं पता होता आपको, थीटा नहीं पता होता, थीटा डिके क्या होगा, उसकी कैलकुलेशन क्या है, ये सीखना भी बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए आप हमारा ऑप्शन का कोर्स कर सकते हैं। और बेटर मेरे हिसाब से ये है कि आप अलग अलग लेंगे, उन्नीस हज़ार रुपये पे करेंगे, इससे बेटर ये है कि आप सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में एक बारी में हमारा technical analysis प्लस ऑप्शन का कोर्स परचेज कर सकते हैं। वीडियो आप डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ फाइल आपको मिलेगी। और कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो मैं बैठा हूँ, मुझसे आप कंसल्ट कर सकते हैं। साथ साथ कहना चाहूँगा दोस्तों कि दो ब्रोकर के लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर आप दोनों में से किसी एक में भी डीमैट अकाउंट ओपन करा लेंगे तो भी मैं आपको संडे का वेबिनार फ्री ऑफ कॉस्ट दूंगा, क्योंकि मैं संडे को फ्री वेबिनार्स करता हूँ। फ्री नहीं करता, बेसिकली कोर्स के स्टूडेंट्स के लिए करता हूँ, बट जो फ्री पाना चाहते हैं वो आप डीमैट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। तो आशा करूंगा दोस्तों जो आज मैंने आपको समझाया, जो समझाने की कोशिश करी है आपको, जो बेसिक प्रॉब्लम है ट्रेडर्स की, वो दोस्तों आज मैंने समझाई है। और इस पर थोड़ा सोचेंगे, इस पर थोड़ा आप बैक टेस्टिंग करेंगे और थोड़ा सीखने की कोशिश करेंगे टेक्निकल चार्ट का यूज़ कैसे करना है, बड़े टाइम फ्रेम को कैसे देखना है, बड़े टाइम फ्रेम पे अगर कोई बड़ा टारगेट है तो क्या ट्रेड बनाना चाहिए उन्हें या नहीं बनाना चाहिए, अगर बनाना है तो कौन सी स्ट्राइक का चयन करना है, सारी चीज़ें मैंने आज की वीडियो में आपको बताई है। तो आशा करूँगा वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।